दो लोग मिलते हैं और एक दूसरे से प्यार करते हैं पर इसके बाद हमारा मेन कैरेक्टर उस लड़की की दो सिस्टरस और ब्रदर की फियान से इन सब के साथ एक साथ अफेर करता है यह सब वो क्यों कर रहा था और इसका अंद क्या है यह हम आज के हमारे मुवी अबाउट 2001 की एक रोमेंटिक कॉमेडी में देखेंगे अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर करतीजेगा और बिना किस देरीगे एक्स्प्रेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन क्यारीटर लूसी है में उसके ए हर एक लडगे को इसी तरीके से तुम ठीट करती हो लूसी कहती कि मेरा इंट्रेस्टी चला जाता है उसे लडगे में कुछ अलग कौलिटी चाहिए लौरा किसी भी लडगे को डेट नहीं करती थी तो लूसी ने कहा कि तुमें समझ में नहीं आएगा लूसी एक लड़कों को डेट नहीं करती है उसने एडम को ओर्डर लिया और एडम को भी लूसी अच्छी लगी थी जाते जाते एडम उसे डेट के लिए पूछ लेता है लूसी भी इसके लिए हां कहती है उसे उसके लिए कुछ अलग साई फील हो रहा था अगली दिन एडम कॉल करने वाल है तो इस बात के लिए हो बहुत ही एक्साइटेड हो के वो गहता है कि आज शाव में तुम्हें मेरी कार में पिक अप करूंगा एडम ने उसे अपनी जैगवार में पिक अप किया जो उसे बहुत अच्छी लगती है लूसी की घर पर तो सिस्टर और एक ब्रदर था स सब लोग घर में थे तो लूसी आडम को इंट्रोडूस करवा देती है सब लोगों को बहुत पसंद आया था अगली दिन लाइबरेरी में लॉरा और लूसी बात करते है लॉरा ने कहा कि आडम तुम्हारे जॉइस के लिए बहुत ही अलग है उसे बुक्स और पोईटरी मे उसमें कोई भी इंट्रेस्ट ही नहीं है लूसी कही थी कि वेट करना अच्छा होता है अब तक आडम और मुझमें भी कुछ भी नहीं हुआ इस बात को लेकर हो जरा वरीर थी कि क्या आडम भी उसमें इंट्रेस्टेड नहीं है इसके बारे में अपनी सिस्टर से बात करती जिस तरीके से Lucy Adam के बार में बात कर रही थी तो उसकी सिस्टर ने पूछा क्या तुम उसके प्यार में पढ़ रही हो रेस्टराण में उसका गाना सुनने के लिए Adam हमेशा आया करता था तो एक रात दोनों इंटिमेट हो जाते हैं एक दिन एडम लूसी और उसकी मदर को ट्रीप पर लेकर गया गाड़ी में लूसी की मदर एडम से कहती है कि लूसी को भी वो स्टोरी बता वो पता नहीं रहा थ तो लूसी की मदर यूसे बता देती है एक्च्वल में जो गाड़ी एडम के पास है ये गाड़ी एडम की मदर को बहुत अच्छी लगती थी पर उनके पास उतने पैसे नहीं थे एडम के फादर हमेशा कहते थे कि एक दिन वो उसके लिए बाई कर देंगे पर कभी भी उन अच्छे से घुल मिल चुका था उसकी सिस्टर एलिस को बेबी सीटर की जरुवत थी तो एडम भी उसके बेबी का ख्याल रखने के लिए रेडी था एक दिन रेस्टराउन में फिर से लूसी से मिलने के लिए उसका एक्स बाईफरेंड साइमन आ जाता है उसे कहता है कि मे एडम में कुछ भी नहीं है पर फिर भी उसके प्यार में बढ़ रही है ये बात अभी अभी उसे रियलाइस हुए कि वो एडम से प्यार करने लग गई है नेक सीन में अपने फ्रेंड से बात कर रही थी कहती कि एडम को मैंने पूरी तरीके से बदल दिया है पहले हो शाय पर आप सब लोगों से बहुत अच्छे से बात करता है एक दिन हो मुझे बहुत ही रोमेंडिक सी होटेल पर भी लेकर गया था वो आज जो भी करने वाली थी इस बात को लेकर जारा नर्वस थी रात में अपने रेस्टरान में उसने अपनी सारी फैमिली को इन्वाइट कि और गाने की बाद उसने एडम को सब के सामने प्रपोस कर दिया एडम इसके लिए हा कहता है और सब लोग उनके लिए बहुत खुश थे है इसके बाद मूवी फ्लैश बैक में चली जाती है एडम जब फर्स टाइम उसके घर पर लुसी को लेने के लिए आया हुआ था तब नाम जानने के बाद उसने का कि लॉरा नाम की मेरी फेवरेट मूवी है एक पोयम है जो भी मुझे बहुत अच्छी लगती और उसका नाम भी लॉरा ही है इस पोयम के बार में लॉरा जानती थी और उसके बार अपनी थीसिस वो लिख रही थी एडम ने उसे पोयम बोल कर बता है और उस वज़े से वह बहुत ही इंप्रेस्ट हो गई थी अगली दिन लॉरा जब लाइवरेरी में गई तो एडम भी वहाँ उसी पोएम को ढूड़ने के लिए गया हुआ था उसे दिखकर वह बहुत ही सप्राइस थी अचानक से एडम ज़रा डिस्टब हो जाता है औ उसके बाद वह चले गए मुझे लगता है कि मेरा ही कुछ फॉल्ट है और लोग मुझे छोड़कर चले जाएंगे उसने लॉरा से कहा कि मैं अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पा रहा यहाँ पर उन दोनों की बीच में जो केमिस्ट्री थी इसकी बार में बात चल रही थी वो एक दूसरे को हक करते हैं और एडम ने उसे गाल पर किस किया अगली दिन लॉराल उसे से बात करी थी कि एडम तुम्हारे जैसा नहीं है यहाँ पर वो ज़रा डरी हुई थी वो भी अब एडम को लाइक कर दिया है उसे एक बुक दिखी और लगा कि एडम को एक बुक उसके लिए वो बाई कर लेती है इस बुक के ऊपर वो एक मैसेज लिखना चाहती थी पर वो बहुत ही जादा कनफ्यूस्ट हो जाती है वो जो भी फील करती है इस सब कुछ बताना चाहती थी फाइनल उसने कहा कि इस बुक को पढ़कर मुझे जो फील हुआ है शायद वो तुम्हें भी हो जाए अगली दिन वो उसे लाइबरेरी में मिलती है एडम को जो बुक को गिफ्ट देने वाली थी यही एडम पढ़ रहा था तो उसे कहती है कि बाई मत कहना लॉरा अपने फ्रेंड के साथ थी दूसे कहती है कि तुम मुझे जॉइन कर सकते हो पर एडम वहाँ से चला जाता है राद में लॉरा अपने एक फ्रेंड को लेकर प्ले देखने के लिए वहाँ बर भी एडम आया हुआ था थोड़ी दिर में बीज में से एडम उठकर चला जाता है लॉरा उसके पीछे बागे बर कहीं भी उसे नहीं मिलता उसकी फ्रेंड आकर उसे कि क्या सब कुछ ठीक है कि तो में प्ले अच्छा नहीं लगा लॉरा खेती कि एक वीग हो चुका मैं कोई भी काम नहीं कर पा रहे हमेशा मैं एडम के बारे में सोचती रहती हूँ जो भी चीज़े में लीखती हूँ परती हूँ सब कुछ फील करवाती हूँ अगली दिन पाद उसकी सिस्टर एलीस ने नूटिस की एलीस उसे पूछती है तुम और एडम जब मिलते हो तो किस बारे में बात करते हो क्या तुम एक दूसरे से बहुत एक्ट्रेक्टेड हो लॉरा कहती कि एडम बाकी लोगों की तरह नहीं है हम दोनों में जो है बहुत ही अलग है वैसे लुसी और एडम में कुछ भी common नहीं है, तब लुसी का एक्स boyfriend साइमन से दिख जाता है, लुरा ने जाकर उसे बात की और कहा कि लुसी तुम्हारे बारे में बात कर रही थी, तुम्हें उसे call करना चाहिए, वो तुम्हें miss कर दिया, साइमन को सुनकर बहुत अच्छा पर उसी बारिश में लॉरा बाहर जाकर एडम को call कर दिया, उसने एडम से पूछा, क्या तुम उससे मिलना नहीं चाहते है, एडम कहता है कि मैं एकी चीज़ चाहत हो, अभी क्या भी तुमसे मिलना, वो फिर उसके घर पर आके, उसे उसकी book दे दिया, लॉरा ने एडम से क्या तुम मुझे ignore कर रहे हो, एडम कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं मेरी feelings को control करने की कोशिश कर रहा हूँ, पर यह मुझसे हो नहीं रहा, कल रात जब मैं Lucy के साथ था, तो तुम्हारी बारे में सोच रहा था, इसके बाद यह दुनों intimate हो जाते है, इनका हमेशा एक पर यह दिखाया जाता है, जिसमें Lucy ने आडम को शादी के लिए पूछ लिया, यहाँ पर भी आडम लॉरा के साथ फ्लर्ट कर रहा था, पर जब Lucy उसे पूछ लेती है, तो उसके बाद उसे हा कह देता है, इस बात से लॉरा बहुत हर्ट हो गई थी, अगली दिन वो उसे म पीची बीचे आके, अडम ने कहा कि अगर हमारे अफेर के बारे में लोगों को पता चले, तो तुम्हारी बेज़ती हो जाएगी, इसी वज़े से मैंने किसी को कुछ भी बताया नहीं है, हमारे बीच में जो रिलेशन्शिप है, यह शादी के बात नहीं रहती है, यह गल्फरेंड उसी कुछ भी भाव नहीं देती, उसके साथ इंटिमेट रिलेशन्शिप चाहता है, पर इस बात के लिए मान नहीं रही थी, जैसे जैसे लुसी और एडम की रिलेशन्शिप आगे बड़ी, वैसे ही डेविड अपनी गल्फरेंड से बात करता था, वो गयता उसकी सारी प्रॉलम उसने उसे बता दी, एडम कहता है कि तुम्हें इस तरीके से वेट नहीं करना चाहिए, लड़कियों को और देने वाला लड़का बहुत अच्छा लगता है, एक दिन डारेक्ली तुम्हें उसे अप्रोच करना चाहिए, ये सब कैसे करना है साइमन को स समझ में आनी रहा था, एडम कहता है कि तुम वरी मत करो, रात के लिए हम डिनर प्लान करते हैं, डिनर के वक्त एडम उनके घर पर आया, और ये सब लोग बहुत ट्रंक हो गया, निकलते वक्त एडम ने बहुत लेट कर दिया, बाहर बारी सोने लग रही थी, तो प्रिटे डिविड को बहुत बुरा लग रहा था, एडम कहता है कि तुम में कोई भी कमी नहीं है, ये उसका ही फॉल्ट है जो तुम से दूर रह रही है, ये सब सुनकर डिविड एडम से एट्रेक्टेड होने लग या था, रात में डिविड की नीन खुली तो एडम उसके पास नह करते हैं, इसके बाद वो दोनों इंटिमेट हो गया, एडम ने जो बेकिया, इसके लिए डिविड बहुत खुछ था, वो जीम के स्विमिंग पूल में लूसी को देखता है, उसे लगा कि वो एडम के साथ है, पर लूसी अपने एस बॉइफरेंड के साथ थी, और दोनों क पसन आता है, डिनर के वक्त, अजपन एडम के कार के बार में स्टोरी बताता है, उसने कहा कि एडम के फैमिली के पास उसकी कार थी, वो जब छोटा था, तो उसी कार में उसके बैरन्स का एकसिडंट हो गया था, जब बड़ा होने पर उसके पास कुछ पैसे आए, तो सारे पैसों से उसने उसे रिन्यू कर दिया जैसे कि हम देख सकते एडम हर एक परसन को अलग-अलग स्टोरी बताता है इस स्टोरी के बाद एलिस फिर से उसी के बारे में सोचने लग गई थी जब वो लॉरा के साथ शॉपिंग करने के लिए तो एडम का उसे कॉल आता है उसने कह एलिस कहती कि उस दिन तुमने मुझे आकर बात क्यों नहीं कि एडम कहता है कि क्या तुम मुझे में इंट्रस्टेट हो मुझे तुम बहुत एट्रेक्टिव लगती हो क्या हम दोनों अकेले में मिल सकते हैं एलिस ने कहा कि मुझे बेबी सेटर की ज़रूत पड़ेगी एलिस अचानक से रियलाइस करती कि यह सब बहुत गलत है और उसने उसे मना कर दिया जब लुसी ने एडम को प्रपोस किया तो एलिस को भी बुरा लगा था वो उने फिलिन्स को कंट्रोल नहीं कर पाई और एक दिन एडम के घर पर आके पुरे दिखती है एडम और लुसी की बीच में अफेर चल रहा है उसकी घर के बाहर ही छूप रही थी एडम में देखकर बहुत रसता है एलिस को अब लग रहा था कि एडम लुसी के लिए अच्छा नहीं है तो इसके बारे में उसने अपनी मदर से बात कि कहा कि मुझे लगता है कि एडम की कुछ सिक्रेट् कि इस वर्ड में बहुत सारे बोरिंग आदमी है अगर एडम उनमें से नहीं तो लुसी का अच्छा लग की है इसके बाद हमें डारेक्ली वेडिंग डे दिखाया जाता है लुसी को मनाने के लिए उसका एक्स बॉइफ्रेंट साइमन उसके घर पर पहुँच गया लुसी और एलिस इन दोनों से समझाया सच बोलने से कुछ भी अच्छा होने नहीं वाला क्योंकि वो अपना खुद का सच छुपाना चाहती थी वो कहती कि अगर तुमने बात चुपाए तो सब लोग बहुत कुछ रहेंगे तुम आगे कि अपनी लाइफ एडम के साथ बिताना च चाहती हो यही जीज इंपोर्टन्ट है यह सब बात लूसी ने अब मान ली थी एलिस फिर एडम से मिलने के लिए उससे कहती कि क्या तुम अभी लौरा के साथ अफेर करें हो एडम ने कहा कि वो भी चल रहा है एलिस पूछती कि क्या तुम अभी मुझ में हुआ है उन्होंने मेरे बारे में मायंड में एक स्टोरी क्रेट की होती है मैं सिर्फ उसी का केरेक्टर प्लेई करता हूँ वो भी खुश हो ते और में भी खुश होता हूँ फिर ईलिस और वह ने पुछा कि अब क्या करोगे अडम ने कहा कि अब मैं शादी के लिए पकुछता है कि क्या तुम उसे शादी नहीं करना चाहती। लुषी ने कहा कि एक चेज है जो मैं तुमें बताना चाहती हूं, एडम ने कहा कि तुम्हें मुझे खुछ़ भी बताने के ज़रुआत नहीं है, मैं तुम पर हमेशां ट्रस्ट करूँ गा। हर एक आदमी की कुछ ना को सिक्रेट्स होते हैं वो एक्षन क्या लेगा यह बहुत इंपोर्टन्ट है वो दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते थे और वो फिक्स था लूसी इस तरीके से एडम का ट्रस देखकर इंप्रेस्ट हो गई थी यह दोनों फिर खुशी-खुशी शादी कर लेते हैं इसी के साथ यह मूवी एंडो जाती है एडम हमेशा लोगों के सामने प्रिटेंड करकर जिन्दगी का मजा लेता है पर उसका लूसी से प्यार भी कम नहीं है उससे और शादी कर लेता है अगर आपको एक्स्प्रेशन अचा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता है तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूग के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिया